नमस्कार दोस्तों, आज मैं मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि मोबाइल रेडिएशन आपके लिए कितना खतरनाक है दोस्तों। दोस्तों, इन दिनों अगर कोई किसी का सच्चा साथी है जो हर समय साथ रहता है तो वह मोबाइल फ़ोन है। जी हाँ, इसके बिना ज़िंदगी की कल्पना करना शायद मुश्किल ही होगी दोस्तों। लोग फ़ोन को ऐसे चिपका के साथ रखते जैसे कोई खजाना हो। लोग इस बात से अनजान है कि फ़ोन को यूँ अपने साथ हमेशा चिपका के रखना किसी बड़े खतरे को बुलावा देना है दोस्तों। क्या आप जानते हैं मोबाइल फ़ोन और टावर से निकलने वाला रेडिएशन सेहत के लिए कितना खतरनाक साबित हो सकता है? वहीं कुछ सावधानी अगर बरती जाए तो मोबाइल रेडिएशन से होने वाले खतरों को काफ़ी हद तक बचा जा सकता है इससे। क्या है रेडिएशन के साइड इफ़ेक्ट, क्या आप जानते हैं? पहला है, हमेशा सिर दर्द की शिकायत रहेगी आपको, सिर में झंझनाहट होगी, लगातार आप थकान महसूस करेंगे दोस्तों, चक्कर आएँगे आपको, डिप्रेशन में रहेंगे आप, नींद नहीं आएगी, आँखों में आपको प्रॉब्लम रहेगी, ड्राइनेस रहेगी आपको आँखों में, काम में किसी भी काम में आपका कोई मन नहीं लगेगा दोस्तों, आप बिल्कुल आलसी हो जाएँगे। कानों का बजना, सुनने की क्षमता धीरे धीरे कम हो जाएगी दोस्तों, आपको याददाश्त कम हो जाएगी, पाचन शक्ति गड़बड़ा जाएगी, आपका पाचन तंत्र खराब हो जाएगा दोस्तों। बता दें कि मोबाइल रेडिएशन से लंबे समय के बाद प्रजनन क्षमता में कमी, कैंसर, ब्रेन ट्यूमर और मिस कैरेज की आशंका भी हो सकती है। यह हम सभी जानते हैं कि हमारे शरीर में सत्तर फीसदी और दिमाग में नब्बे फीसदी तक पानी होता है दोस्तों। यह पानी धीरे धीरे बॉडी रेडिएशन को ऑब्जॉर्ब करता है, ऑब्जॉर्ब करता है, जो आगे जाके सेहत के लिए काफ़ी नुकसानदेह साबित होता है। आपको बता दें कि मोबाइल का ज़्यादा इस्तेमाल करने से कैंसर जैसी बड़ी और गंभीर बीमारी भी हो सकती है। एक रिपोर्ट के मुताबिक दोस्तों, यह हर दिन आधे घंटे या उससे ज़्यादा मोबाइल का इस्तेमाल करने पे आठ से दस साल के ब्रेन ट्यूमर की आशंका 200 से 400 फीसदी तक बढ़ जाती है। मोबाइल रेडिएशन कब है ज़्यादा घातक पता है? मोबाइल तकिए के नीचे रख के सोना बिल्कुल सही नहीं है दोस्तों। जेब में मोबाइल रखना दिल के लिए नुकसानदेह है। बहुत से लोग दिल के पास ऊपर वाली जेब होती है उसमें मोबाइल टक से रख लेते हैं, उनको क्या पता कि वो दिल को कितना नुकसान पहुंचा रहा है। अगर उनको पता चल जाए ना, छोड़ देंगे वो रखना।
आप मत रखिए। पेस मेकर लगा है तो मोबाइल ज़्यादा नुकसान करता है दोस्तों। पेंट की जेब में रखने पर, पता है पेंट के जेब में रखने पर क्या होता है दोस्तों? आपका जो स्पर्म होता है ना, बहुत से लोग बड़ी चटकी दिखाते हैं, अरे यहाँ तो रखेंगे, हार्ट के पास रखेंगे मोबाइल को तो हार्ट को नुकसान होगा, हम सर से भी नहीं लगाएँगे, बात भी हम हेडफोन से कर लेंगे। चलो ठीक है, हेडफोन से बात कर ली, आपका सर बच गया, आपने ऊपर वाली जेब में मोबाइल नहीं रखा तो आपका दिल बच गया, लेकिन वो पेंट वाली जेब में मोबाइल रखते तो पता क्या होता है दोस्तों? पता है आपका स्पर्म जो होता है ना, स्पर्म वीर्य, उसको कमज़ोर करता है दोस्तों। स्पर्म पे काफ़ी गहरा असर पड़ता है उससे। गेम्स, नेट सर्फिंग के लिए मोबाइल यूज खतरनाक है दोस्तों। मोबाइल फ़ोन रेडिएशन को कम कैसे करें? अगर आप अपने मोबाइल का रेडिएशन कम करना चाहते हैं तो अपने मोबाइल के साथ फेराइट बिड रेडिएशन सोखने वाला यंत्र को लगा लें। बता दें, मोबाइल फ़ोन रेडिएशन शील्ड का इस्तेमाल भी अच्छा तरीका है। आजकल बड़ी कंपनियाँ, फ़ोन कंपनियाँ मार्केटिंग में इस तरह का उपकरण बेच रही है, लेकिन उससे भी ना रेडिएशन कम नहीं होता दोस्तों। बेच तो रही है बहुत सारी, बहुत सारी चिप बेच रहे हैं कि इसे मोबाइल के पीछे लगा लो, इससे आपका मोबाइल की बैटरी का पावर बढ़ जाएगा, मोबाइल ठंडा रहेगा, रेडिएशन कम। लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है। वो ऐसा, अगर ऐसा कुछ होता तो मोबाइल बनाने वाली कंपनी नहीं लगा देती उनको, कवर में ही दे देती अंदर, बाहर क्यों लगाती? ठीक है, इस बात का आप ध्यान रखें। रेडिएशन ब्लॉक एप्लीकेशन का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं जी। यह खास तरह का सॉफ्टवेयर है। वक्त तक वाईफाई, ब्लूटूथ, जीपीएस या एंटीना को ब्लॉक कर सकता है। जी हाँ, ये बात बिल्कुल सही है दोस्तों। आप अपने मोबाइल में wifi, hotspot, four G, three G, two G तो होता ही है, फोर जी, थ्री जी और इंटरनेट कनेक्शन ऑन अगर एक साथ कर देना, ब्लूटूथ को भी सब चीज़ों को एक साथ ऑन कर देना, तो आपके मोबाइल की बैटरी जो है ना चूसने लगती है और रेडिएशन इतना ज़्यादा बढ़ जाता है दोस्तों। इससे पता है कैंसर, जहाँ जहाँ मोबाइल टावर लगे हैं ना शहरों में, गाँव में तो जब भी बहुत कम है, यहाँ पे तो हवा भी अच्छी होती है, पानी भी अच्छा होता है और रेडिएशन का भी खतरा नहीं होता दोस्तों, हम तो गाँव के रहने वाले। लेकिन जहाँ जहाँ शहरों में जो लोग दिल के मरीज होते हैं ना, उनके पचास परसेंट लोग दिल के मरीज इसी कारण होते हैं, रेडिएशन से। कोई कंप्यूटर पे काम कर रहा है पूरे पूरे दिन, बारह बारह घंटे बिता देते हैं कंप्यूटर पे, कोई मोबाइल में। सभी लोग शहरों में तो पता है फेसबुक व्हाट्सअप लगे ही रहते हैं भाई, लगे ही रहते हैं, तो इनसे रेडिएशन बहुत ज़्यादा निकलता है। और अगर आपके घर के पास अगर मोबाइल टावर लगा हुआ है फोर जी थ्री जी, तो बहुत ज़्यादा रेडिएशन निकलता है दोस्तों उससे। देखो आपको कैंसर हो जाएगी, ब्रेन कैंसर हो सकता है आपको, कैंसर तो आपको कोई भी हो सकता है।
ठीक है? तो इसके इस्तेमाल से आप मतलब मोबाइल का मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि भाई मोबाइल का मोबाइल का इस्तेमाल बंद मत कीजिए, मैं भी करता हूँ, लेकिन आप ना अगर आ, आप अपने मोबाइल का नापिए पहले कि कितना रेडिएशन ये छोड़ रहा है, ठीक है। दोस्तों एक पॉइंट फाइव, एक पॉइंट फाइव से सार एस आर में मापा जाता है, ठीक है, रेडिएशन मोबाइल में। तो अगर एक पॉइंट फाइव से अगर ज़्यादा, एक पॉइंट फाइव बहुत ज़्यादा है, ठीक है, सबसे हाई रेडिएशन है, मतलब हाई हम इनको मान सकते हैं कि ये नुकसान पहुंचाता है। अगर इससे ज़्यादा आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, बहुत ही ज़्यादा घातक, इससे ज़्यादा अगर निकल रहा है, देखो आपको जाना है, पता कैसे चेक करना है, इंटरनेट पे चेक नहीं करना, नहीं किसी मोबाइल ऐप से करना, आपको अपने डायलर में जाना है, डायलर में जाना जो मोबाइल के साथ पहले से ही आता है, ठीक है, इंस्टॉल। आपको इसी ये डायलर में नहीं जाना है, ट्रू डायलर में आपको नहीं जाना है, आपको अपने मोबाइल के डायलर में जाना है, ठीक है। स्टार हैश जीरो सात हैश करो टाइप, स्टार हैश जीरो सात हैश क्या टाइप। अब यहाँ पे देखिए एस आर पे जाते हैं हम, यहाँ पे एस आर, यहाँ पे सही का निशान आ रहा है, वो परफेक्ट है इसका। इसका देख सकते हैं आप, हेड एस आर देख सकते हैं, G S M, G S M यानी कि टू जी प्लस में वाईफाई। अगर टू जी वाईफाई से पता कितना निकलेगा, यहाँ पे निकलेगा जीरो पॉइंट आठ सौ चौवालीस, ज़्यादा नहीं है, मतलब ठीक ठाक है, एक भी नहीं है पूरा। यहाँ पे बॉडी के लिए दिखा रहा है, यहाँ पे थ्री जी वाईफाई से जीरो पॉइंट पाँच सौ बत्तीस, ठीक है। तो ये मोबाइल मेरे लिए परफेक्ट है और आपके लिए भी परफेक्ट है। आप इस तरह का मोबाइल लेते हैं, मेरा तो टी सी एल का मोबाइल है, ठीक ठाक है। हाँ, तो आप इस तरह से अपने मोबाइल में ये कोड डायल करके स्टार हैश जीरो सात हैश डायल करके अपने मोबाइल का रेडिएशन माप सकते हैं। ध्यान रहे, अगर एक किलो सॉरी एक पॉइंट फाइव से अगर आपका ज़्यादा है, ठीक है, ज़्यादा दिखा रहा है, अगर आपका एक से कम, जैसे मेरे में दिखा रहा है जीरो पॉइंट आठ सौ चौवालीस, अगर इतना है तो आपके लिए बहुत ही अच्छा है। अगर आपका एक वन पॉइंट फाइव से है, ज़्यादा है, तो आप प्लीज़ अपना मोबाइल फेंक दीजिए दोस्तों। क्या करेंगे आप उस मोबाइल का, क्या करना है आपको? बहुत से लोग पता है सस्ते मोबाइल ले लेते हैं। अब रेडिएशन तो देखो सस्ते और महंगों में किसी में भी हो सकता है इस चीज़ के, ठीक है। मेरा मोबाइल भी सस्ता ही मोबाइल है, पर चाइनीज कंपनी का है, फिर भी रेडिएशन नहीं छोड़ता, तो इसको चेक करके ख़रीदना चाहिए ना। देखो मोबाइल के बैटरी के पीछे लिखा होता है या बैटरी को हटाने के उसके नीचे लिखा होता है, ठीक है, रेडिएशन की मात्रा। अगर नहीं लिखा होता तो पहले आप अपने मोबाइल खरीदते समय चेक करें, चेक करें। अगर वो रेडिएशन नहीं दिखा रहा है दोस्तों, बहुत से मोबाइल नहीं दिखाते हैं, तीस परसेंट मोबाइल नहीं दिखाते चाइनीज मोबाइल, पता क्यों? क्योंकि उसमें रेडिएशन की मात्रा इतनी ज़्यादा होती है, कंपनी बहुत घटिया कंपनी होती है वो जो रेडिएशन का। तो अब तो सरकार ने भी एक रूल जारी किया देखो जो जो कंपनी है ना, उनसे कह दिया है सरकार ने कि भाई अगर आप मोबाइल बेच रहे हैं ना यहाँ पे इंडिया में जहाँ भी आप बेच रहे हैं तो पहले भाई अपना रेडिएशन का पता या तो अपने बैटरी पे लिखो, मोबाइल पे लिखो, उसको अगर वो पहले हमें रेडिएशन के बारे में बताएगी कंपनी, फिर मोबाइल अपना बेचेगी। तो आप नादान ना बनिए इस चीज़ों से, ठीक है? तो आप अपना मोबाइल वन पॉइंट फाइव अगर ज़्यादा जा रहा है तो आप बदल लीजिए अपना मोबाइल, चेक करके मोबाइल ख़रीदिए। ये आपके दिमाग, अगर आप ज़्यादा कॉल करते हैं मोबाइल से तो आप प्लीज़ हेडफोन का यूज़ ज़रूर कीजिए, क्योंकि वो आपको एक एक मीटर लगभग हाँ एक दो मीटर तक मोबाइल दूर रहने पे मतलब इतना दूर तो नहीं रख पाती, जब भी आधा मीटर कुछ दूर तो रख ही लेती है आपको, ठीक है? तो उससे आपके हेड को होने वाला नुकसान काफ़ी कम कम हो जा, हो जाता है। और आप प्लीज़ जेब में आप मोबाइल मत रखिए, दिल के पास आप मत रखिए, ठीक है? ठीक है, पैंट वाली जेब में आप मोबाइल रखिए, वो स्पर्म को तो नुकसान पहुंचाता है, लेकिन फिर रखेंगे आप कहाँ, हाथ में तो आप रख नहीं सकते, ठीक है? और तो आप इस तरह का मोबाइल का यूज करिए की करिए जिसमें रेडिएशन काफ़ी हद तक कम हो। तो आपको मेरी बात समझ में आ गई। आप सोच रहे होंगे कि अच्छा बकवास कर रहा है यहाँ पे बैठ के यार, वीडियो में एक ही बात को बार बार रिपीट कर रहा है दोस्तों। चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।